So very good evening to everyone. आइए चर्चा करेंगे ब्लू एनर्जी पर। मैंने कल एक <clears throat> अपने स्टेटस पे वो जो होता है, क्या होता है, स्टोरीज पे डाला था कि क्या आप विश्वास करते हैं कि blue light मेरे ऊपर गिरी थी और मेरे अंदर रहती है, क्या वो मेरी पत्नी है? आ, कुछ बच्चों ने इस पर विश्वास किया, बहुत सारे लोगों ने किया, तो मुझे खुशी है कि आप विश्वास करते हैं मेरी बात पे। मुझे बहुत बहुत धन्यवाद इस बात का, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat> बहरहाल मैंने ये प्रश्न क्यों उठाया और ये मेरे दिमाग में क्यों आया, क्योंकि मैं कुछ सोच रहा था बहुत दिनों से। आप जानते हैं हमारे पास ऐसी मिसाइल्स हैं जो टारगेट का पीछा करके उनको मारती हैं। <clears throat> ठीक है, जैसे मान लीजिए किसी टारगेट को मारना है तो मिसाइल में ऐसी प्रोग्रामिंग कर दी जाती है कि उसका रडार सिस्टम उसको खोज ही लेता है और वो टारगेट में जाके ही मारती है, चाहे वो टारगेट दूर भाग रहा हो। <clears throat> वो एयर टू एयर भी हो सकती है, वो लैंड टू एयर भी हो सकती है, वो कई तरीके से हो सकती है। <clears throat> अब आप कल्पना करिए जो मैं आपसे कहता हूँ, क्यों मैं इस बात को लाया हूँ, सुनिएगा। एक आदमी पृथ्वी पर बैठा हुआ है अपने घर के अंदर, कमरे के अंदर, ठीक है, और उसके ऊपर एक लाइट गिर जाती है। <clears throat> वो बिजली, एक तो बिजली कड़कने वाली बिजली बिजली होती है, लोगों के ऊपर अक्सर गिर जाती है, लोग मर जाते हैं। आपने देखा होगा बरसात में बिजली कड़कती है, लोगों के ऊपर गिरती है, लोग मर जाते हैं। <clears throat> कोई ख़ास बात नहीं, लेकिन उसमें ऐसा नहीं होता है। वो बिजली जब वो एक लाइट है जो गिरती है जब नीली नीली, तो वो आपको ऐसे ऐसे करके कुछ यहाँ पे चक्र तीसरी आंख जैसा घूमता है और वो आपके अंदर आके बैठ जाती है। <clears throat> ये कोई बहुत बड़ी घटना नहीं, ये बहुत ही बड़ी घटना है। समझना, ये इतनी बड़ी घटना है कि आप इसी इस, इस टेक्नोलॉजी की कल्पना नहीं कर सकते। इससे कई नए सवाल पैदा होते हैं। पहली बात तो वो कहाँ से आई, <clears throat> ठीक है, अगर वो गिरी भी तो कहाँ से आई थी वो। दूसरी बात और समझने की है कि वो कैसे, एक तो वो सब चीज़ को लांग जाती है, क्योंकि वो छत को भी लांग के आ गई और छत में कोई छेद भी नहीं हुआ, तो इसका मतलब वो उस वो, वो ये सामान्य मटेरियल पदार्थों से ऊपर है, उनको वो आसानी से पार कर जाती है वो लाइट <clears throat> और वो आराम से आके बैठ जाती है, ठीक है। अब सवाल ये है वो कहाँ से आई और कैसे इतने टारगेट से भेजी गई और उसका टारगेट यहाँ फिक्स था। अब तुम कल्पना करो इतने बड़े यूनिवर्स में, इतने बड़े स्पेस में जहाँ अनंत गैलेक्सियाँ हैं, वहाँ किसी को मालूम है कि यहाँ पर एक आदमी बैठा हुआ है इस कमरे के अंदर और उसके अंदर वो चीज़ डालनी है। अब तुम कल्पना करो सिर्फ इस सोलर सिस्टम की सारी गैलेक्सीज को छोड़ करके सिर्फ अपने सोलर सिस्टम की बात करते हैं, उसमें सूर्य है और उसमें पृथ्वी घूम रही है, ठीक है, और उस पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ भी घूम रही है, रिवॉल्यूशन भी है, रोटेशन भी है खुद की एक्सिस पे, ठीक है, दोनों चीज़ें हो रही हैं, और तब भी वो एकदम टारगेट पे गिरती है। तो तुम समझ सकते हो वो कितनी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है वहाँ पर। तुम इस चीज़ की कल्पना करो कि वहाँ की टेक्नोलॉजी कितनी ज़्यादा फास्ट और तेज़ है, वो जहाँ से भी गिरी है। वास्तव में मैं उस लोक में जाने का इच्छुक हूँ कि ऐसे कैसे कोई किसी के पास कोई चीज़ भेज सकता है और कैसे ऐसा हो सकता है किसी के साथ। ये ये एक बेहतरीन चीज़ है और एक बेहतरीन अनुभव भी है <clears throat> और ये एक बेहतरीन you know सोचने का विषय भी है।
और इस चीज़ से काफ़ी फ़ायदा भी होता है और इस बारे में हम कल्पना कर सकते हैं। तो तुम जब एक बार अपनी टेक्नोलॉजी को देखो तो इसके बाद तुम इस टेक्नोलॉजी की भी कल्पना करना कि ऐसी टेक्नोलॉजी भी हो सकती है और होती है, समझ रहे हो? तो पावर्स आ सकती हैं, ऊपर से गिर सकती हैं, तुम्हारे अंदर बैठ सकती हैं, बस तुम खाली होने चाहिए। थोड़ा खाली हो जाओ और आनंद लो और कल्पना करो ऐसा कैसे हुआ। मैं तो आजकल यही सोचता हूँ कि किस तरीके से इन्होंने इस टारगेट करके मेरे ऊपर मारा होगा। स्ट्राइक करो, ठीक है। चलो फिर इस बारे में आप चिंतन करना। जीवन काफ़ी आनंददायक है। धन्यवाद। <clears throat>